क्या आप फोन का इस्तेमाल करते हैं जाहिर है उसमें सिम भी होगी लेकिन क्या आपको पता है कि आपकी आईडी से कोई दूसरा व्यक्ति भी सिम चला रहा है अगर नहीं तो हम आपको बताते हैं कि इस बात का पता आप कैसे लगा सकते हैं यदि आपकी आईडी पर कोई इस तरह सिम चला रहा है तब वो आपको मुसीबक में भी डाल सकता है आपकी आईडी पर कितने सिम आक्टिव हैं इस बात का पता लगाने के लिए सरकार ने एक पोर्टल तयार किया है इसके लिए क्या क्या करना है आपको बताते हैं सबसे पहले tafcop.digitalicom.gov.in portal पर जाएए यहां अपना मुबाइल नमबर डालें और OTP की मदद से लॉगिन करें अब उन सभी नमबर्स की डीटेल आजाएगी जो आप भी ID से चल रहे हैं लिस्ट में कोई ऐसा नमबर है जोसे आप नहीं जानते तब उसकी रिपोर्ट आप कर सकते हैं इसके लिए नमबर और This is not my number को सिलेक करना होगा आप उपर की तरफ दे गए बॉक्स में ID में लिखा नाम डालें अब नीचे की तरफ रिपोर्ट के बॉक्स पर क्लिक करते हैं शिकायत करने के बाद आपको एक टिकेट ID रफरेंस नमबर भी दिया जाता है और इससे आप उन सभी नमबर्स को ब्लॉक कर सकेंगे जो आपकी ID से चट रहे हैं और इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए बन रहे हैं बंसरीम्स के साथ